Hello guys, तो आज का जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यह क्वेश्चन है आपका Hight & Distance का क्वेश्चन, यानी कि ऊंचाई एवं दूरी का क्वेश्चन है। किसी भी कंपटीशन एग्जाम में आपको एक से दो क्वेश्चन मिल ही जाएगा इस टॉपिक से, और मैक्सिमम जो स्टूडेंट होता है वो छोड़ देते हैं, उससे लगता है कि बहुत ही आल जाल का क्वेश्चन है, नहीं बनाएंगे, या फिर टाइम ओवर लग जाता है। इस टॉपिक के क्वेश्चंस को चुटकी में सॉल्व करने के लिए क्या शॉर्ट ट्रिक है, क्या कैसे सॉल्व करना चाहिए, वो चीज़ हम आज इस वीडियो में देखेंगे। देखिए, इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले जो हमको याद रखना चाहिए वो होगा ये कि देखिए, प्रेक्षक यानी कि देखने वाला यदि यहाँ है और वस्तु यदि ऊपर में है तो unnayan कोण जो बनेगा वो आपका यहाँ पर बनेगा, थीटा या unnayan कोण। इसमें दो ही कोण बनता है, एक unnayan कोण होता है, एक avnaman कोण होता है। तो जब भी प्रेक्षक ऊपर में रहेगा और वस्तु नीचे रहेगा तो इसका avnaman कोण यदि बोलेगा तो avnaman कोण यहाँ पर बनेगा, लेकिन वही वैल्यू बराबर इतना यहाँ पर हो जाता है तो unnayan कोण के बराबर ही हो जाएगा ये भी, तो जो वहाँ बनेगा वो यहाँ भी बन जाएगा। इसलिए कभी-कभी avnaman कोण दे देता है और कभी-कभी unnayan कोण दे देता है। नेक्स्ट जो आपको याद रखना है वो आपको ये याद रखना है कि साइन थीटा बराबर पी बटा एच, कॉस थीटा बराबर बी बटा एच और टेन थीटा बराबर पी बाई बी। पी मतलब हो गया आपका लंब, जो कि ये लंब हो गया, यदि ट्रायंगल है और यहाँ 90 डिग्री बन रहा है तो आपका ये लंब हो गया, तो लंब हो जाएगा लंब बराबर पी और आधार बराबर बी, जो ई है एच, एच बराबर हो जाएगा आपका कर्ण। तो जब भी इसके इसके रिलेशन में यदि ई दिया हुआ रहेगा, लंब दिया हुआ रहेगा, पी दिया हुआ रहेगा आपका और आपका एच निकालना है तो साइन थीटा लगाएंगे। यदि आपका बी और एच का रिलेशन में दिया हुआ है कुछ भी तो हम कॉस थीटा लगाएंगे, और जब भी पी और बी के रिलेशन में दिया हुआ है तो हम टेन थीटा का यूज करेंगे। और जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये वैल्यू है, आपको याद रखना है कि साइन थीटा, कॉस थीटा और टेन थीटा का जीरो डिग्री थी, तीस डिग्री और फोर्टी फाइव डिग्री और सिक्सटी डिग्री और नाइन्टी डिग्री का जो भी वैल्यू होता है वो ये सबको याद रखना है। यदि याद नहीं होता है तो आप इस तरह से लिख के जब भी क्वेश्चन को सॉल्व करें तो अपने सामने रखें, ताकि आप देख देख के बनाएं और प्रैक्टिस करें तो धीरे धीरे आपको याद हो जाएगा। अब चलिए सीधा क्वेश्चन पर जाते हैं कि क्वेश्चन क्या कर रहा है। क्वेश्चन क्या है कि जब एक नाविक तीस डिग्री के कोण से ऊपर की ओर देखता है, वह झील पर 600 फीट ऊपर उड़ते एक गुब्बारे को देखता है। फिर कुछ समय के बाद दूसरा नाविक 45 डिग्री के कोण पर उसी गुब्बारे को देखता है। इस बीच नाव ने कितनी दूरी तय की? मतलब एक झील दिया हुआ है इसमें, तो झील इसमें जब भी इस तरह से मान लीजिए कि एक झील है और एक ऊपर में गुब्बारा उड़ रहा है, क्या उड़ रहा है? ऊपर में गुब्बारा, और 30 डिग्री और 45 डिग्री का कोण बनाता है। फर्स्ट बार जब देखता है नाव यहाँ रहता है तो 30 डिग्री का कोण बनाता है, और जब नाव यहाँ आ जाएगा तो आपका 45 डिग्री का बनेगा। तो एक बार यहाँ से यहाँ तक लाइन खींच लेना है, यहाँ से यहाँ तक लाइन खींच लेना है, और फिर यहाँ से यहाँ तक खींच लेना है। एक यहाँ हो गया, एक यहाँ हो गया। और इसका जो ऊंचाई दिया हुआ है वो आपका इस तरह से निकाल लेना है ऊंचाई। अब देखिए कि यहाँ है गुब्बारा, आपका क्या दिया हुआ है? गुब्बारा, और यहाँ नाव है। फर्स्ट बार यहाँ नाव रहता है, जब यहाँ तीस डिग्री का एंगल बनाता है और आपका फोर्टी फाइव डिग्री का बना रहा है तो आपका यहाँ है, और आपका दे दिया हुआ छः सौ फीट गुब्बारा से झील से झील ऊपर से गुब्बारा तक के ऊंचाई जो दिया हुआ है छः सौ फीट दिया हुआ है। अब देखिए आप करना क्या है कि जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो सबसे पहले देखिए 45 डिग्री जैसे दिया हुआ रहेगा 45 डिग्री, तो इस डिग्री के सामने वाला कोण और इसका आधार जो होगा वो बराबर होगा, इक्वल। किसी भी क्वेश्चन में यदि 45 डिग्री आ जाए तो इसके सामने वाला और इसका वाला बराबर होगा, इसका आधार। तो इसको सबसे पहले नाम दे देते हैं ए बी सी और डी। तो आपका 600 फीट यदि ये बी हो गया तो बी डी हो गया आपका 600 फीट। और ये हमको पूछ दिया है तो जो पूछ दिया उसको हम एक्स मान लेंगे। इसमें फॉर्मूला लगाएंगे, देखिए पी लंब और आधार में दिया हुआ है तो लंब और आधार होता है आपका टेन थीटा, टेन थीटा बराबर होता है पी बटा बी। तो कितना डिग्री लगाएंगे टेन थीटा, यहाँ दिया हुआ कितना तीस डिग्री, तो यहाँ लिखेंगे टेन तीस डिग्री पी, पी दिया हुआ आपका छः सौ और बी, बी दिया हुआ आपका यहाँ से यहाँ तक लेना है, तो यहाँ से यहाँ तक छः सौ और यहाँ से यहाँ तक एक्स, तो छः सौ प्लस एक्स, छः सौ प्लस एक्स, यहाँ तक कोई दिक्कत। टेन डिग्री, टेन तीस डिग्री का मान जो होता है वो आपका होता है वन बटा रूट थ्री, याद कर लेना है, और छः सौ बटा छः सौ प्लस एक्स केचिया गुना हो जाएगा आपका, तो छः सौ प्लस एक्स इधर आ जाएगा और रूट थ्री से उसको गुना करेंगे तो छः सौ रूट थ्री। अब एक्स बराबर निकालना है तो छः सौ चल जाएगा उधर, छः सौ रूट थ्री माइनस छः सौ, अब एक्स इक्वल टू छः सौ रूट थ्री माइनस वन, जो होगा आपका आंसर ऑप्शन सी। तो इसी तरह से चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कि एक डेढ़ सौ मीटर ऊंची इमारत ए के शीर्ष से इमारत बी के शीर्ष पर 45 डिग्री unnayan कोण बनता है। इमारत बी के तल पर 30 डिग्री का avnaman कोण बनता है। इमारत बी की ऊंचाई कितनी है? क्वेश्चन कर रहा है कि एक इमारत ये है, ये क्या है इमारत ये, तो इमारत ये मान लेते हैं यहाँ है, जो कि डेढ़ सौ मीटर ऊंचा है, डेढ़ सौ मीटर ऊंचा है, ठीक है। और नेक्स्ट दूसरे तरफ कह रहा है कि इमारत बी के शीर्ष पर 45 डिग्री का unnayan कोण बनाता है। तो unnayan कोण जब भी बनाएगा तो ये अपने से इसका जो ऊपर होगा इसे और है इमारत बी, तो इमारत बी इसको मान लेते हैं। और unnayan कोण बना रहा है कितना, 45 डिग्री, तो ये आपका 45 डिग्री यहाँ बनेगा। इमारत ए के शीर्ष से इमारत बी के शीर्ष तक unnayan कोण 45 डिग्री बना रहा है, तो ये हो गया 45 डिग्री। नेक्स्ट उसी, उसी क्वेश्चन में कह रहा है कि इमारत बी के तल पर 30 डिग्री का avnaman कोण बनाता है, यानी कि तल पर avnaman कोण, avnaman कोण जब भी बनाएगा तो आपका इस तरह आएगा और यहाँ avnaman कोण बनता है 30 डिग्री, और यहाँ जो बनेगा एंगल वो एंगल इसके बराबर होगा, यहाँ जो बनेगा तो यहाँ भी 30 डिग्री इसके बराबर होगा। अब इसका देते हैं नाम ए बी सी डी और ई, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत। अब देखिए जहाँ 45 डिग्री दिया हुआ है तो इस ये इसका सामने वाला और ये आधार ये होगा दोनों बराबर होगा, तो ये यदि x होगा तो ये भी आपका x होगा, और यदि ये यहाँ से यहाँ तक x होगा तो ये भी x ही होगा, क्योंकि ये और ये बराबर है, और ये 150 मीटर है तो ये भी आपका 150 मीटर होगा। अब क्वेश्चन से मैं पूछ रहा है कि इमारत बी की ऊंचाई कितनी होगी, इमारत बी ये वाला है यहाँ से यहाँ तक, तो इसका ऊंचाई क्या होगा, तो इसका ऊंचाई के लिए आपका x प्लस डेढ़ सौ, एक्स प्लस डेढ़ सौ इसका ऊंचाई होगा। तो चलिए आप देखते हैं कि इसका x का वैल्यू निकालेंगे, जो वैल्यू आएगा उसको यहाँ पुट कर देंगे तो हो जाएगा आपका इमारत बी का ऊंचाई। तो हमको सबसे पहले निकालना है x का वैल्यू, तो x का वैल्यू कहाँ निकालेंगे, तो यहाँ तीस डिग्री से निकाल निकलेगा x का वैल्यू, तो टेन तीस degree equal to P by B, P by B लेना है, पी बाय बी, पी हो गया आपका ये लंब और आधार हो गया एक्स, यानी कि वन बटा रूट थ्री इक्वल टू डेढ़ सौ बटा एक्स, एक्स इक्वल टू डेढ़ सौ रूट थ्री। चाहे इमारत के ऊंचाई निकालने के लिए चाहे एक्स है वहाँ डेढ़ सौ रूट थ्री बैठा देना है, यानी कि डेढ़ सौ रूट थ्री प्लस डेढ़ सौ, यानी डेढ़ सौ कॉमन लेंगे तो वन प्लस रूट थ्री या फिर रूट थ्री प्लस वन, जो कि आपका ऑप्शंस में है ऑप्शंस डी में। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन डी। तो एक क्वेश्चन है आपके लिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा और इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा और इसका सही आंसर हम कमेंट में पिन अप कर देंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।